नमस्कार दोस्तों, welcome to first investment. मैं हूं आपका मेंटोर shivansh bhasin. दोस्तों आज की मार्केट बहुत ज़्यादा अच्छी रही, बहुत अच्छे हम लोगों ने पॉइंट्स अर्न करे एंड बहुत पर्टिकुलर स्टॉक्स पे हम लोगों ने ट्रेड करा। Telegram Channel पे ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बताया था कि किस तरीके से स्टॉक्स पे ट्रेड करना है, बिल्कुल चार्ट एनालिसिस के साथ, ठीक है। वहां पर आप लोगों को ये नहीं बताया गया था कि किस लेवल पे बाय करना है, क्या टारगेट है, क्या स्टॉप लॉसेस है, because वहां पर जो मेरा एम है, अब Telegram Channel पे मेरा पूरा जो एम है वो है आप लोगों को नॉलेज प्रोवाइड करवाना, ना कि आप लोगों को ट्रेड सेटअप्स प्रोवाइड करवाना। अगर आप लोगों को ट्रेड सेटअप चाहिए तो जो यूट्यूब चैनल पे मिलते हैं वो ही मिल पाएंगे, लाइव मार्केट पे मैं अभी नहीं प्रोवाइड करवा रहा, ठीक है। आज आप लोगों को ऑलरेडी पता है कि मैं लाइव मार्केट एनालिसिस करवाता हूँ अपने स्टूडेंट्स को, जो मेरा बैच चल रहा है। आज भी हम लोगों ने लाइव मार्केट एनालिसिस करी थी अराउंड 8:40 से लेके 10 ओ क्लॉक तक, एंड उस पर मैंने बहुत थॉरली निफ्टी के बारे में आप लोगों को एक्सप्लेन करा था। अगर वो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, प्लस मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में, बहुत थॉरली मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि निफ्टी को किस तरीके से हम लोगों ने कैच करा था। एंड ये जो थाउजेंड टोटल इसने 1100 पॉइंट्स की जो मूवमेंट दिया है, उसमें से थाउजेंड पॉइंट्स की पूरी की पूरी मूवमेंट हम लोगों ने कैप्चर करी है। यस गाइस, पूरी की पूरी थाउजेंड पॉइंट्स की मूवमेंट कैप्चर करी है। कैसे करिए, क्या लॉजिक था, क्या सस्टेनेबिलिटी थी, क्या आप लोगों के माइंड में आता है। ह्यूज गैप अप देखने को मिला, शायद नीचे आ जाए, हमें ये पता था कि वो नीचे नहीं आएगा। क्या लॉजिक था, क्या रीजन था, सब शेयर करा जाएगा आप लोगों के साथ। कुछ स्टॉक्स भी हम लोगों ने शेयर करे गए थे Telegram Channel पे, वो भी इस वीडियो पे है, बताए जाएंगे किस तरीके से मैंने ये सिलेक्ट करा था एंड डेफिनेटली आप लोगों को कुछ सीखने को मिलेगा। और भी कुछ स्टॉक्स थे जो हम लोगों ने अपने लाइव मार्केट एनालिसिस पे शेयर करे थे, I think कि वो अभी भी बाय बनते हैं, तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। मेरे पास जब मैं Telegram Channel पे, आप लोगों को पता ही है कि जब मैं ये डाल रहा था तो मेरे पास बहुत बहुत कम से कम 87 85 चैट्स पड़ी हुई थी, जिसमें वो बोल रहे थे कि सर आप लोग हमें लाइव मार्केट पे कॉल्स प्रोवाइड कराएं। मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं, मैं सौ बार बता चुका हूं, और मैंने सबको मना करा था कि मैं intraday कॉल्स प्रोवाइड नहीं करवाता। एवरीवन is saying कि सर आपकी एनालिसिस बहुत ज़्यादा अच्छी जाती है एंड जिस तरीके से आप अपने खुद के ट्रेड्स बताते हो कि मैंने इस टाइम बाय करा, मैं मान के चल रहा हूं कि मैं आपके साथ प्रॉफिट्स शेयर नहीं करता, जो कि मैं नहीं करना चाहता। मैं कुछ अगर ऑप्शंस के लेता हूं तो वो मैं आप लोगों के साथ कर लेता हूं, ठीक है, बट मैं मेनली मेरा जो प्ले है वो कैश है, कैश सेगमेंट में करता हूँ। सो, बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी, मैंने सोचा भी था कि मैं लाइव मार्केट पे कॉल्स प्रोवाइड करवाऊं, बट गाइस मैं कॉल्स वही प्रोवाइड करवा सकता हूं जो ट्रेड मैं लेता हूं, जो मैं पर्सनली लेता हूं मैं वही प्रोवाइड करा सकता हूं, चाहे वो intraday हो, चाहे वो स्विंग हो, चाहे वो पोजिशनल हो, चाहे वो फ्यूचर हो, चाहे वो ऑप्शन हो। ये नहीं है कि आप रेगुलर बेसिस पे अगर आप मुझे बोलोगे sir 3 intraday calls, 5 intraday calls, ये सारी चीजें, नो। बीटीएस थी, स्विंग ट्रेड, वीकली बेसिस के कॉल्स एंड ऑप्शंस अगर मैं ट्रेड करता हूं, अगर इस बेसिस पे अगर आप लोग रेडी हैं तो आप लोग मुझे चैट कमेंट सेक्शन के अंदर नीचे बता सकते हैं एंड फिर मैं उसके बारे में कुछ सोचूंगा। सो आइए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। चार्ट्स में मैं बहुत क्लियरली समझाने वाला हूँ, ये एक एजुकेशन वीडियो होने वाली है, पूरा ध्यान से समझेगा एंड डेफिनेटली अगर आप इतने पॉइंट समझ जाएंगे बस आप फ्यूचर में trading कर पाएंगे, स्टार्ट कर पाएंगे। नॉट फ्यूचर एंड ऑप्शंस पे trading कर पाएंगे, मैं बोल रहा हूँ कि फ्यूचर पे अगर आप लोग अच्छे से trading कर पाएंगे। ओके, सो चार्ट्स की तरफ बढ़ते हैं एंड हम लोग मिलते हैं वीडियो के आखिरी में। हेलो एवरीवन, सो आइए चार्ट्स पे देखते हैं कि किस तरीके से कौन से फाइव स्टॉक्स आप लोग कल ट्रेड कर सकते हैं एंड आई थिंक ये वीकली स्टॉक्स भी आप ट्रेड कर सकते हो। एंड देखेंगे निफ्टी बैंक निफ्टी में, निफ्टी में मैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ, सो प्लीज़ बी अटेंटिव। अगर आप लोग देखना चाहते हैं, अगर आपके पास अभी टाइम नहीं है तो मैं यही कहूँगा कि वीडियो को पॉज कर दीजिए, सेव कर लीजिए एंड उसके बाद आप देखिएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एक बहुत अच्छी एजुकेशनल वीडियो मिलने वाली है। सिंपल ट्रेंड लाइंस के ऊपर, डिमांड एंड सप्लाई जोन के ऊपर कैसे trading करी जाती है वो सारी चीज़ें आप लोगों को बताई जा रही है, ठीक है। सो बहुत अच्छे से देखिएगा एंड हमें प्लीज़ अप्रिशिएट करेगा अगर आप लोगों को अच्छा लगता है, ठीक है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं यार। फर्स्ट स्टॉक है सिटी यूनियन बैंक। ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक मैंने आप लोगों को Telegram Channel पे भी रिकमेंड करा था आज के डे में। क्या देखा था हम लोगों ने, देखिए अ कंसिस्टेंट फॉल, उसके बाद what we seen कि ये एक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा था, ठीक है, ये एक चैनल के अंदर ये ट्रेड कर रहा था, ठीक है। Upper resistance trend line is this, clearly हल्के हल्के समझा रहा हूं तो आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग हो, ठीक है। क्या कर रहा था ये, इस ट्रेंड लाइन के अंदर काम कर रहा था। It gave a breakout from this level, please listen, इसने यहां से ब्रेकआउट दिया, एक बहुत बढ़िया हमें रैली देखने को मिली है, ठीक है। उसके बाद ये दोबारा एक रेंज के अंदर चला गया। जब ये रेंज के अंदर गया तो मैंने आपको कुछ कंसेप्ट्स समझाए थे, that is ये ट्रेंड लाइन है, अगर इसे कोई ब्रेक करता है, अगर कैंडल ब्रेक करके ऊपर जाती है और रीटेस्ट करके दोबारा ऊपर जाती है तो फर्स्ट टाइम आप बाय कर सकते हो, दोबारा नीचे आके ऊपर जाती है सेकेंड टाइम आप बाय कर सकते हो, ठीक है, बिकॉज ये रेजिस्टेंस है, जब रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा तो वो उसके लिए सपोर्ट बन जाएगा। व्हेन रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट, ठीक है, तो सपोर्ट में हम टू टाइम्स बाय कर सकते हैं। थर्ड टाइम में हम लोगों को कुछ थोड़े बहुत फैक्टर्स को देखना पड़ता है। अब देखिए इस रेंज के अंदर ये ट्रेड करा, हल्के हल्के नीचे आया, ठीक है, एंड उसके बाद एग्जैक्ट जिस लेवल से ब्रेकआउट था इसी लेवल पे इसने रीटेस्ट करा, सपोर्ट लिया जो पहले रेजिस्टेंस हुआ करता था। अब यहां से जब इसने बाउंस करा, there is a buy in this particular stock. Simple analysis. अब आप देखिएगा, आप पूरी बात समझेगा। अगर आप लोग ट्रेड करते हैं, मैं सारी गलतियां आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं और क्या इंपॉर्टेंस है साइकोलॉजी का, ठीक है।
अगर आप लोग for example City Union Bank के अंदर ट्रेड स्टार्ट कर रहे हैं तो what you will do, सबसे पहले तो आप ये लाइन को ऑब्जर्व ही नहीं करेंगे, आप ये वाली लाइन कभी ड्रॉ ही नहीं करेंगे। मुझे पता है 90% ड्रॉ नहीं कर पाएंगे, ठीक है, बिकॉज वो ये चीज़ फाइंड नहीं कर पाएंगे। क्या उन्होंने टॉप्स को मिलाया एंड सपोर्ट्स को मिलाया, उन्होंने लाइन ड्रॉ कर दी, they've seen a buy in this particular stock. Buy उन्हें पता चल गया कि एक जोन में एक बाय बन रहा है, but there are many factors, उसके बेसिस पे हमें ट्रेड लेना पड़ता है। एक चैनल के अंदर अगर आता है और उसके बेसिस पे हम लोग ट्रेड नहीं ले सकते हैं। आप पॉइंट समझ रहे हैं, ठीक है। तो हमने देखा कि इस लेवल पे चलिए कोई बात नहीं, एक चीज और आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। Let's use Fibonacci retracement. This is our bottom and just wait a second, sorry it's ये थोड़ा हैंग कर रहा है, ठीक है, मैं दोबारा ड्रॉ कर देता हूं। यस, ड्रॉ करते हैं, यस से ये हमारा बॉटम है, ये हमारा टॉप है, ठीक है। इसके बाद एक अच्छी अप मूव हमें देखने को मिली, उसके बाद क्या हुआ, एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करा एंड इस लेवल से ब्रेकआउट आ रहा है। अब आप एक चीज ऑब्जर्व करिएगा, अगर मैं ये लाइन हटाता हूं, ठीक है, प्लीज सी कहां पर इस एग्जैक्ट लेवल पे सपोर्ट लिया है, that is 0.618, that is 61.8% Fibonacci retracement level, which is the golden retracement, uh, retracement ratio, जहां से एक रिवर्सल आता है, ये रिट्रेसमेंट इधर से रिवर्सल। पॉइंट समझ गए आप लोग? एक शार्प अपमूव के बाद एक रिट्रेसमेंट लिया है एंड उसके बाद एक अपमूव दिखा रहा है। सो, आपको ये साइकोलॉजी से करना पड़ेगा, आपको स्टॉक से रिसर्च करते समय कोई भी स्टॉक की एनालिसिस करो, बात करो, जैसे मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं ना, मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने से ज्यादा अपने आप को एक्सप्लेन कर रहा हूं कि ये स्टॉक मैं क्यों बाय कर रहा हूं। जब आपको आपका आंसर मिल जाएगा कि मैं सेटिस्फाई हो गया कि मैं क्यों बाय कर रहा हूं, आंख बंद करके आप बाय कर सकते हैं। सिंपल एंड क्लियर एनालिसिस के साथ हम लोग बाय करते हैं। एक महीना रखा, दो महीना रखा, जब मेरे टारगेट्स अचीव करेंगे, मेरा स्टॉप लॉस हिट कर गया दो दिन में तो मैं निकल जाऊंगा, मैं वेट नहीं करता कि मेरा दो महीने में एग्जैक्ट टारगेट आना है तो आना है, मैं होल्ड करे रखूंगा, नहीं, क्योंकि अगर स्टॉप लॉस हिट नहीं करूंगा तो भाई मेरे पास और मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज है कि मैं उस पर ट्रेड नहीं कर पाऊंगा, मैं अपने कैश को फ्री करता हूं, ठीक है। तो इस बेसिस में मैं स्टॉप लॉसेस भी हिट करता हूं, मैं डेफिनेटली प्रॉफिट्स को भी हिट करता हूं। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं, वहां पर हर चीज में आपको कुछ सीखने को दूंगा मैं, डोंट वरी। बहुत सिंपल एनालिसिस होगी, बहुत सिंपल। चलिए आते हैं हेवल्स पे, ठीक है, या हेवल्स पे चेक करते हैं। Let me open a hourly time frame because मैंने आप लोगों को हेवल्स प्रोवाइड कराया था on a early time frame, आप जाके चेक करिएगा, ठीक है। देखिए सिंपल एंड क्लियर एनालिसिस होगी यहाँ पे, जस्ट वेट अ सेकेंड।
से यहां पर हम लोगों ने क्या देखा, फर्स्ट ऑफ ऑल एक बहुत बढ़िया फॉल देखने को मिला, उसके बाद up move and again fall, उसके बाद अप मूव, प्रीवियस हाई को ब्रेक करा, नीचे आया, प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा, अगेन ऊपर गया, प्रीवियस हाई को ब्रेक करा, अगेन नीचे आया, प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा, अगेन ऊपर गया एंड यहां पर इसने रेजिस्टेंस लिया। अब देखिए आपके पॉइंट में आ रहा होगा कि यार अब तो इसने हाई ब्रेक करा नहीं, क्या रीजन था? रीजन ये था कि first time trend line and second time trend line, दो रेजिस्टेंस है, दो टॉप है, इस दोनों टॉप को जब हम लोगों ने ट्रेंड लाइन से कनेक्ट करा तो पता चला कि इसने यहां से एक जो रिट्रेसमेंट आया, ये जो फॉल आया, ये इस वजह से आया। ठीक है, कंफर्मेशन आती जब लो को ब्रेक करता, लो को ब्रेक नहीं करा, अभी भी बाय मोमेंटम है। ठीक है, ऊपर गया, ट्रेंड लाइन को ब्रेक करा, प्रीवियस हाई को ब्रेक कर गया, उसके प्रीवियस हाई को भी ब्रेक करके ऊपर गया। इस तरीके से आप अपने आप से क्वेश्चंस पुट अप करोगे तो बहुत बढ़िया रहेगा। अब आप देखिएगा जब इसने ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया तो मैंने बाय के लिए आप लोगों को क्यों नहीं बताया, मैंने इसलिए नहीं बताया, आप देख सकते हैं एक शार्प बुलिश कैंडल आपको देख रही है, ये शार्प बुलिश कैंडल, इसके बाद एग्जैक्ट वही हाई से अगली कैंडल से फॉल स्टार्ट हो गया, उसके ऊपर गया ही नहीं अगले कैंडल से और एक फॉल स्टार्ट हो गया। तो that is कि ये लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल है, ये बात आपको समझनी है। ब्रेक करने के बाद जो प्रीवियस स्विंग हाई है, जिसे ये भी चीज ब्रेक नहीं कर पाई थी, जब उसे ब्रेक करके ऊपर क्लोजिंग देगा तो हम बाय के बारे में सोच सकते हैं। इसने closing the, there is a buy setup. ठीक है, तो इस तरीके से हमें trading करनी है। बहुत इजी वे में आप लोगों को यहां पर सिखा रहा हूं, बहुत अच्छे से सीखे गाइस। एंड अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज वीडियो को पॉज करके एक बार लाइक बटन जरूर दबा दीजिएगा। Let's aim for thousand likes. Okay, चलिए next stock is Indian hotel. मैंने आप लोगों को ये स्टॉक जब टेलीग्राम पे बताया था, मैंने आप लोगों को एक मैसेज लिखा था। जस्ट वेट अ सेकेंड, मैं अपने फोन में वो मैसेज को ओपन करता हूं एंड फिर हम लोग चेक करते हैं। इंडियन होटल्स पे जब मैंने स्टॉक आपको रिकमेंड करा था, मैंने आपको बताया था that is only few will understand this and that only can earn this in this. सिर्फ कुछ ही लोग इस चीज को समझ पाएंगे जो मैंने बताया था। लेट्स ओपन या सो अब आप यहां देख सकते हैं, मैंने जब ये चीज ओपन करी, let me remove this first of all. ये पूरा सेम सिनेरियो मैंने अपलोड करा था, बट कुछ ही लोग समझ पाए होंगे। यस, सबसे ज्यादा आप लोगों के माइंड में क्या आ रहा होगा, higher highs and higher lows. ठीक है, यही चीज आप लोगों के माइंड में आ रही होगी। यस, पहली चीज आपने करेक्ट बोली, because it's but this particular stock is trading in a higher highs and higher lows. दूसरी चीज, अब आती है बैक टेस्टिंग, ठीक है, अब आती है बैक टेस्टिंग। एक स्टॉक के प्रेजेंट से हमें फ्यूचर निकालना है। स्टॉक का प्रेजेंट, अभी हम लोग प्रेजेंट पे है, मार्केट ओपन है, हमें पता लगाना है कि कल ये स्टॉक ऊपर जाएगा नहीं जाएगा, हम फ्यूचर प्रेडिक्ट कर रहे हैं। किसी भी प्रेजेंट पे अगर हम लोग हैं और प्रेजेंट से हमें अगर फ्यूचर को प्रेडिक्ट करना है तो उसके लिए हमें पास्ट को जानना जरूरी है। ये चीज इंपॉर्टेंट होती है। अगर आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देखते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप सीएनबीसी आवाज देखते हैं, वहां पर आप लोगों को बताते हैं कि यार ये जो पर्टिकुलर स्टॉक है इसकी जो क्वार्टर अर्निंग का एस्टिमेट है वो ये आ सकता है, ठीक है। तो अभी आया नहीं होता वो पर्टिकुलर रिजल्ट, बट वो उनके एग्जैक्ट आसपास भी आता है। आप ये लोग चीज नोट करते होंगे। कैसे होता है? क्या वो प्रेजेंट से ही एनालाइज करते हैं? नहीं, वो पास्ट को देखते हैं कि उन लोगों ने क्या सेल्स करी पास्ट थ्री क्वार्टर्स के अंदर, पास्ट थ्री मंथ्स के अंदर क्या सेल्स करी, क्या उनका रेवेन्यू था, वो सारी चीजों को कलेक्ट के बेसिस पे वो फ्यूचर को प्रेडिक्ट करते हैं। सेम गोज विद चार्ट्स। आप प्रेजेंट के बेसिस पे, प्रेजेंट की कैंडल्स के बेसिस पे ट्रेड नहीं ले सकते गाइस, ये रूल है। मैं डेफिनेटली आप लोगों को कह रहा हूं, जो मार्केट पे, स्टॉक मार्केट पे है, ये कंसेप्ट को अगर आप लोग समझ जाओगे definitely you can earn. I know जो बड़े-बड़े जो यूट्यूबर हैं जिनको अच्छी नॉलेज है टेक्निकल एनालिसिस की, जो बाहर के लोग हैं उनको ये चीज़ पता है, उनको ऑलरेडी ये चीज़ आती है, बट कोई समझाता नहीं है stock psychology and back testing के ऊपर। And it's the main concept जो आप लोगों को समझना है फॉर योर फ्यूचर पर्सपेक्टिव। चलिए दिखाते हैं। दिस, ये वाली कैंडल दिख रही है, छोटी सी कैंडल, इस कैंडल जैसी क्लोज करी, ये कैंडल जैसी क्लोज करी उसी टाइम मैंने आप लोगों को बता दिया इसी वाली कैंडल पे कि यू हैव टू बाय और सेल जो भी आपका था, ठीक है। क्यों दिया था? आते हैं पास्ट पे, यहां आते हैं, ठीक है। यहां पर हम लोगों ने सबसे पहली चीज क्या देखी, एक शार्प अपमूव, उसके बाद एक रिट्रेसमेंट। फॉल नहीं कहेंगे हम लोग, रिट्रेसमेंट कहेंगे। वर्ड्स को ध्यान से समझेगा, ठीक है। ये कहेंगे रिट्रेसमेंट। एग्जैक्ट इस लेवल से एक बाइंग आई, स्टॉक दोबारा ऊपर गया, अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करा, ब्रेक करने के बाद दोबारा नीचे आया, रिट्रेसमेंट लिया, उसके बाद again it moved up, previous high को ब्रेक करा, ऊपर गया, फिर नीचे आया एंड अगेन इसने रिट्रेसमेंट लिया, अगेन ऊपर गया। ऊपर जाने के बाद प्रीवियस हाई को ब्रेक करा, उसके बाद दोबारा नीचे आया, रिट्रेसमेंट लिया, अब दोबारा ऊपर जा रहा है, ठीक है। कंसेप्ट इतना समझ गए, ठीक है। अब यहां पे मैंने क्यों पता लगाया कि मुझे इधर ही बाय करना है, उसका भी लॉजिक समझाता हूं। आइए फिबोनाची रिट्रेसमेंट को यूज करते हैं, ठीक है।
यस, मुझे टूल बॉक्स थोड़ा ऊपर करने दीजिए। Okay, so this is our bottom, this is our top. कहां पर इसने सपोर्ट लिया? 50% और 382, 38.2, इस रेंज के अंदर इसने सपोर्ट लिया, यस और नो? इस रेंज के अंदर सपोर्ट लिया, इस रेंज के अंदर रिट्रेसमेंट का बॉटम था, एक अपमूव स्टार्ट हो गई, हो गई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसको मैं दोबारा हटा देता हूं। अब फिबोनाची को यूज करते हैं इस बॉटम पे एंड इस टॉप पे। कहां इसने सपोर्ट लिया गाइस? फिबोनाची के अकॉर्डिंग 50% पे सपोर्ट लिया। यहां पे इस रैली के बाद जब रिट्रेसमेंट आया तो किस लेवल पे सपोर्ट लिया था? 50 और 382 के बीच में। यहां पर भी 50 और 382 के बीच में सपोर्ट लिया एंड उसके बाद एक बाइंग आई है। चलो भाई, दो बार जब एक चीज बता रही है कि दो, दो बार सेम चीज फॉलो हो रही है, तो क्या तीसरी बार हो सकती है? चलो चेक करते हैं। This is our top, sorry, this is our bottom and this is our top, ठीक है। यहां पर हम लोग क्या देख रहे हैं, कहां सपोर्ट लिया? 38 और 50 के बीच में। यार तीसरी बार भी सेटिस्फाई कर रही है, यहां पर भी 38 50, यहां पर भी 38 50, यहां पर भी 38 50 में सपोर्ट ले रही है। क्या फोर्थ टाइम कर सकती है? चलिए इसको भी ट्राई करते हैं। अब फोर्थ टाइम प्रेजेंट है guys, fourth time is present. अब हमें प्रेजेंट पे ही तो ट्रेड के बारे में सोचना है। जब पास्ट की स्टडी करी तो पता चला कि सेम पैटर्न फॉलो हो रहा है। जब हम लोग प्रेजेंट पे आए वही सेम पैटर्न फॉलो हो रहा था, तो yes there is a buy अगर वो उस लेवल पे मिलता है, ठीक है। This is our bottom and this is our top. Please let me know. मैं थोड़ा सा और जूम कर रहा हूं आप लोगों के लिए गाइस, चेक करिएगा क्लियरली कहां सपोर्ट लिया है इसने, इस वाली कैंडल ने। एग्जैक्ट 50% रिट्रेसमेंट लेवल। क्या मैं यहां बाय करूंगा? मैं यहां पर 10,000 क्वांटिटी भी बाय कर लूंगा। यस, मैं यहां पर 10,000 क्वांटिटी भी बाय कर लूंगा, क्योंकि मैंने जब बैक टेस्टिंग करी और मुझे पता चला रेगुलरली 3 बार फॉलो हो रहा है, तो चौथी बार भी फॉलो होगा, पांचवी बार भी फॉलो होगा, छठी बार भी फॉलो होगा। बस एक टाइम ऐसा आएगा जब वो फॉलो नहीं करेगा, और जब वो फॉलो नहीं करेगा that means there is a trend reversal, और उसी दिन हम लोग लॉस बुक करेंगे। यस, 10 trading में मैं इंडियन होटल में अगर 6 बार ट्रेड कर रहा हूं इसी सेटअप से, तो मैं बस एक बार ऐसा आएगा जहां लॉस बुक करूंगा जब मुझे ट्रेंड रिवर्सल पता चलेगा।
और पांच बार मैं प्रॉफिट बुक करूंगा। अब आप बताइए, क्या मैंने इसमें कोई पैटर्न को आइडेंटिफाई करा या मैंने कुछ ट्रेंड लाइंस ड्रॉ करी? सिंपल बेसिस पे हम लोग trading ले रहे हैं, सिंपल बेसिस पे trading कर रहे हैं गाइस। इसी तरीके से आपको ट्रेड करना है। साइकोलॉजी से समझिए, अपने आप से बात करिए कि why I am buying this stock और सेलिंग दिस स्टॉक। ठीक है, आगे स्टॉक पे बढ़ते हैं, दैट इज जुबिलेंट फूड। समझ गए? Okay, let's open daily time frame. Daily time frame पे what I am seeing is, चलिए let me first of all erase this thing, just wait a second. No, चलिए okay, I will put this, let me, इनकी कोई अब वो नहीं है इंपॉर्टेंस इतनी, ठीक है। Okay, let me zoom this particular stock. अब आप यहां देखिएगा एक पैटर्न फॉर्म हुआ है, that is a inverse head and shoulder pattern. सबसे पहले it's making higher highs, high को ब्रेक करा, नीचे आया, लो को ब्रेक नहीं करा, ठीक है, सॉरी नीचे आया यहां तक, लो को ब्रेक नहीं करा, फिर ऊपर गया, हाई को ब्रेक करा, अगेन नीचे आया, डबल बॉटम बनाया है, डबल बॉटम, और फिर ऊपर जा रहा है पॉज लेके, देख रहे हैं यहां पर पॉज लिया इसने, मैं और क्लियर दिखाता हूं, ये देखिए यहां पर इसने पॉज लिया ऊपर, a pennant pattern, a pause and a breakout, clear. अब हेड एंड शोल्डर कैसे बन रहा है, फॉल, अगेन ऊपर, अगेन नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे एंड फिर ऊपर। ये देख रहे हैं, this is our inverse head and shoulder pattern. इससे ब्रेकआउट देगा, इस लेवल, इस रेंज के ऊपर जाएगा। So this is the top and this is the target, clear. अब आपको क्या लगता है ये जो दो सौ रुपए की रैली है intraday में आ सकती है? आ सकती है intraday में, बट intraday में फॉर एग्जांपल आपको सिर्फ पंद्रह पॉइंट मिलते हैं, तो भाई आप पंद्रह पॉइंट लेकर क्या करोगे जब आपको चार पांच दिन के अंदर दो सौ पॉइंट मिल सकते हैं। मैं आप लोगों को कह रहा हूं guys, swing trading is very good. ना मेहनत करनी, ना बार बार चार्ट्स को देखना, बार बार आप लोगों को मार्केट को देखना ही नहीं है, एक बार ले लिया रख लिया, टारगेट स्टॉप लॉस पुट कर दिया, एग्जिट करना होगा वो अपने आप कर देगा, ठीक है। चलिए let's move to our next stock, EPL. एक स्टॉक और है जो मैंने लाइव मार्केट एनालिसिस पे अपने दो, दोस्तों के साथ या क्लाइंट्स कुछ भी कह लीजिए, फ्रेंड्स ही हमारे, सो उनके साथ हम लोगों ने स्टडी करा था एक पर्टिकुलर स्टॉक में, उसका नाम डेफिनेटली नहीं बताने वाला। एंड, uh, मैं आपके साथ वो वीडियो शेयर करूंगा। ज़्यादा मुश्किल एनालिसिस नहीं है वो गाइस, उसमें भी क्लियर एनालिसिस है, ठीक है। मैं आप, क्योंकि मैं आप लोग, मैं देखिए आप लोगों को उसकी स्टडी नहीं एक्सप्लेन करने वाला, बट मैं आपको स्टॉक बताऊंगा तो डेफिनेटली आप लोग उसे बाय कर लेंगे और वो मैं चाहता नहीं हूं जी। ये एक पैटर्न फॉर्म हुआ है and this particular pattern is a bullish Gartley pattern. Yes, it's a bullish Gartley pattern and ये पैटर्न के बारे में मैं आप लोगों को अभी एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा क्योंकि इसके पीछे थ्योरी है अच्छी खासी, तो यहाँ पर हम आप लोगों को एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे। बट आप देख सकते हैं कि ये एग्जैक्ट लेवल से हमें पता था कि एक बाइंग आने वाली है, ठीक है। सो कैसे पता था, वो एक हार्मोनिक पैटर्न्स होते हैं जिसके ऊपर हम लोग स्टडी करते हैं, बट डेफिनेटली इन फ्यूचर मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। एक up move, this is our top, this is our bottom, इसी लेवल से रिवर्सल आ रहा है। So we used Fibonacci to find a good entry point. We know this is the entry point, but to be bit cautious, to bit safe, हम लोग इस लेवल के ऊपर बाय करते हैं, that is 0.236। This is our target, this is our target, this is our target. Clear है? And why we use this particular horizontal line, अगर हम लोग इस पर्टिकुलर चीज को फाइनलाइज uh, कर रहे हैं, बिकॉज देख रहे हैं दिस इज अ सपोर्ट, जिस लेवल से एक बाइंग आई थी, तो ये लेवल एक रेजिस्टेंस का भी तो एक्ट करेगा। तो this is a target, this is a target and this is a target, this is not a target, ठीक है। तो इस तरीके से सिंपल एनालिसिस है, डोंट वरी, सब अच्छे अच्छे इजीली समझ में आ जाएगा आप लोगों को एंड आप ट्रेड कर पाएंगे। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, निफ्टी की analysis through back testing and a psychology, जो हम लोगों ने लाइव मार्केट एनालिसिस पे अपने दोस्तों के साथ करी थी। Let me show you also and I am guaranteed you, आप चलिए मैं आपको दिखाता हूं, डोंट वरी, ठीक है। Let's move. This is our daily time frame, ठीक है, ये एक डेली टाइम फ्रेम है। आते हैं पीछे आ गए हम लोग, ठीक है। Let me zoom this particular index, okay okay, start करते हैं फ्रॉम दिस लेवल, ठीक है। अब आप देखिएगा एक अप मूव, अप मूव आई, उसके बाद क्या हुआ, रेंज बाउंड के अंदर ये ट्रेड कर रहा है, ठीक है, एक रेंज के अंदर ये ट्रेड करना स्टार्ट कर गया था। उसके बाद रेंज का ब्रेकडाउन दिया, ब्रेकडाउन देने के बाद एक दोबारा मोमेंटम स्टार्ट हो गई, ठीक है। पहले सुनिए, up move, range, breakdown, up move, तो यानी कि ये ब्रेकडाउन फॉल्स ब्रेकडाउन है, कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं।
अप मूव आई, क्या हुआ उसके बाद? एक रेंज के अंदर ट्रेड करा, क्या हुआ? दो कैंडल ने ब्रेक करा, क्या हुआ उसके बाद? एक अच्छी सी अप मूव स्टार्ट हो गई। क्लियर हो गया? जब इधर रेंज बनाई तो दो कैंडल ने ही तो ब्रेकडाउन दिया था, और इधर कितनी कैंडल ने ब्रेकडाउन दिया? दोनों कैंडल ने। फिर अप मूव, ये दो बार जब सेम चीज फॉलो हो जाती है तो तीसरी बार भी वही होना है, चौथी बार भी वही होना है। अब यहां पर यह मत सोचेगा कि एक ही कंसेप्ट बना है, यहां दो कंसेप्ट बने हैं। पहला कंसेप्ट क्या है? एक अपमूव के बाद एक रेंज के अंदर ट्रेड करता है, ठीक है, और अगर दूसरी चीज कि रेंज का ब्रेकडाउन देता है दो कैंडल के साथ। ये चीज नहीं समझनी है कि ये आएगा तो ही हम लोग बाय के लिए जाएंगे दो कैंडल पे। ये चीज क्या बता रही है, इसे कहते हैं साइकोलॉजी समझना। ये चीज ये बता रही है कि मार्केट इतनी बुलिश है कि अगर दो कैंडल भी नीचे ब्रेक कर दे तो भी उसे मोमेंटम करके ऊपर ही जाना है, ठीक है। तो यानी कि ये बता रहा है कभी भी अगर रेंज का ब्रेकडाउन हमें दिखे निफ्टी के अंदर इन फ्यूचर, मतलब फ्यूचर में, तो हम लोगों को सेल नहीं करना, हम लोगों को बाय के मौके ढूंढने हैं। पॉइंट समझे? ये ये बताना चाह रहा है, इसको कंफ्यूज मत हो जाएगा, हमें रेंज इंपॉर्टेंट है और ये अप मूव इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद क्या हुआ, यहां पर फिर हमें एक चीज और दिखी, फिर एक अप मूव आई, उसके बाद क्या हुआ, फिर एक रेंज के अंदर ट्रेड करा। रेंज के अंदर ट्रेड करने के बाद व्हाट वी सीन, दोबारा एक ब्रेकआउट आ गया। अब इसने दो कैंडल में नीचे क्लोजिंग नहीं दी, कोई बात नहीं, नहीं दी तो हमें क्या करना, अगर देता तो हम लोग बाय के लिए मौके ढूंढते हैं। आप ऊपर ही ब्रेकआउट दे दिया, then it's also a buy. अगर ऊपर ब्रेकआउट दे रहा है और वो भी एक फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट दिया, देयर इज अ बाय यार इन दिस पर्टिकुलर स्टॉक। चलिए आगे आए। अब तो एक सिंपल कंटिन्यूस रैली देखने को मिल रही है। अच्छा, अब रेंज जो मुझे दिखी वो यहां देखिए, अप मूव, ये चार दिन एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा था। अब क्या होता, अगर नीचे दो कैंडल बनती तो भी मैं बाय के लिए सोचता, अगर ऊपर ब्रेकआउट देता तो भी मैं बाय के लिए सोचता। क्यों? क्योंकि तीन बार बता चुका है, इंडियन होटल पे भी तो हम लोगों ने वही चीज फाइंड करी थी, लगातार तीन बार ऐसा हुआ था तो चौथी बार में हम लोग बाय गए थे, ठीक है। सेम यहां पर हुआ, थ्री टाइम्स हम लोगों ने बैक टेस्टिंग में पता करा, तो चौथी बार तो मैं बाय करूंगा यार डेफिनेटली। चलिए let's open 15 minutes time frame. ये एनालिसिस आप लोगों के साथ कल शेयर करी गई थी, ये एनालिसिस आप लोगों के साथ कल शेयर करी गई थी। क्या बताया था इस पे? रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है, this is our zone and this is our zone, इस रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है भाई, ब्रेकआउट दे दिया। पास्ट पे हम लोग क्या देख रहे हैं, तीन बार ब्रेकआउट आ रहा है तो कितनी बड़ी मूवमेंट हमें देखने को मिल रही है।
और देखिए खुला यहाँ पे एग्जैक्ट यहाँ खुला, बाय नहीं था। जब ब्रेकआउट के ऊपर निकला यहाँ पे बाय था, इस लेवल पे बाय, ऊपर ये देख रहे हैं, ये पूरी की पूरी मूवमेंट आप कैप्चर कर सकते थे, पूरी की पूरी मूवमेंट को कैप्चर कर सकते थे। वाई? क्योंकि आपको साइकोलॉजी पता थी, ठीक है। हो सकता था भाई अगर कुछ ऐसा बैक टेस्टिंग में नहीं बना होता ना, तो मैं डेफिनेटली कह सकता हूं कि there is a fifty fifty percent chance कि इस गैप अप के बाद सेलिंग आ सकती थी, क्योंकि हम लोग मल्टीपल बार अभी देखते हुए आ रहे हैं कि गैप अप पे सेलिंग हो रही है, बट यहां पे हम लोगों को हंड्रेड परसेंट श्योरिटी थी कि नहीं होगा। वाई? क्योंकि बैक टेस्ट हम लोग कर चुके हैं, तीन बार फॉलो कर रहा है तो चौथी बार डेफिनेटली करेगा, ठीक है। तो आइए इसके साथ ही एक बार बैंक निफ्टी को चेक करते हैं, कैसे थाउजेंड पॉइंट्स अर्न कर गए थे वो मैं दिखाता हूं। से ये आज हम लोगों ने अपने क्लाइंट्स के साथ शेयर करा था, एक अप मूव एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है, ब्रेकआउट दिया, ओपन हुआ इस लेवल पे, नीचे आया, अपने सप्लाई जोन को दोबारा रिटेस्ट करा और फिर ऊपर गया है। और आपको मैं दिखाता हूं कि कहां पे गया है, ये देख रहे हैं एग्जैक्ट। अब हमारे पास जो आज हम लोगों ने अपने क्लाइंट्स के साथ बात करी थी, that is हमारे तीन टारगेट्स थे, first, second and third target. First target भी अचीव्ड, सेकंड टारगेट भी अचीव्ड, अब हमारा थर्ड टारगेट बचा है। यस, और वहां पर उन लोगों को, अब आप एक चीज देख रहे होंगे कि निफ्टी जहां पर खुला था वहीं पर ही क्लोज करा है, थोड़ा सा ऊपर, और बैंक निफ्टी यार बहुत ज्यादा क्लोज करा है। तो ये भी मैं क्या करता हूं आप लोगों के लिए, नीचे डिस्क्रिप्शन पे आज आप लोगों को लाइव सेशन जो मैंने 59 मिनट्स का लिया है उसकी रिकॉर्डिंग आप लोगों को नीचे मिल जाएगी। एक लिंक होगा, उसके साथ पासवर्ड होगा, लिंक को क्लिक करके आप पासवर्ड डालेंगे तो आज जो भी मैंने पढ़ाया है वो पूरी रिकॉर्डिंग आपके पास होगी। आप चेक करिएगा क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं, क्या क्या चीज़ें नहीं बताई गई हैं, ठीक है, आप लोगों को प्रॉब्लम मिल जाएगा। वहां पर यह चीज भी बोली गई थी, दैट इज द निफ्टी अपने एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पे आ गया है, उससे ऊपर नहीं जाने की कोशिश करेगा वो, बट बैंक निफ्टी अभी तक नहीं आया है। तो बैंक निफ्टी के लिए हमें पेशेंसली वेट करना है। बैंक निफ्टी ऊपर जाएगा, निफ्टी इतना ऊपर नहीं जाएगा। एग्जैक्ट वैसा हुआ guys, almost 1200 points bank Nifty ऊपर गया। सो गाइस इसी के साथ एंड करते हैं। आई होप मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से समझाया होगा, ए टू जेड तक मैंने एक एक पॉइंट आपके क्लियर करे होंगे मार्केट से रिलेटेड, ठीक है। इट्स नथिंग अबाउट ऑप्शंस, कैसे ट्रेड करना है क्या। अगर आपको सिंपल प्राइस एक्शन टेक्निकल्स आता है, ऑप्शन पे भी आप माहिर हो, फ्यूचर्स पे भी आप माहिर हो, एंड आप स्टॉक मार्केट में भी माहिर हो, ठीक है। तो इसी के साथ मिलते हैं आखिरी में।
आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, बहुत कुछ आप लोगों ने सीखा होगा किस छोटे छोटे पॉइंट से हम लोग अपनी बाइंग सेटअप को जनरेट कर रहे हैं, not heavy patterns, only price action. Guys बहुत सिंपल एनालिसिस होती है, you have to do just two things, back testing and stock psychology. अब अपने माइंड की, अपने इमोशनल साइकोलॉजी से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है स्टॉक की साइकोलॉजी। ये सारे पॉइंट्स अगर आप लोग समझ जाएंगे, you will win the market. आप मार्केट को जीत सकते हैं बहुत क्लियरली, आपको ज्यादा टाइम नहीं देना पड़ेगा। सो गाइस इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूं। होप आप लोगों ने कुछ अच्छा सीखा होगा। एंड अगर आप लोग अभी भी इंटरेस्टेड होंगे हमारी सर्विस पे, जो कि कॉल है, सॉरी मैंने अभी तक स्टार्ट नहीं करी है, अगर आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर बताएंगे तो डेफिनेटली मैं सोचूंगा एंड एक दो हफ्ते के अंदर हम लोग स्टार्ट करने की सोचते हैं। तो मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।